आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी वीवो का फ़ोन, तो यहाँ पर आपने हर वीवो के फ़ोन में एक ऑप्शन देखा होगा स्मार्ट मिररिंग या फिर स्क्रीन मिररिंग का। तो ये ऑप्शन क्या है, इसे कैसे यूज़ करते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली बात है, अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है अपने फ़ोन में तो आप इसे कहाँ से ला सकते हैं। तो आपको अपना नोटिफिकेशन बार ओपन करना है, जहाँ से आप डेटा वाईफाई यूज़ करते हैं, और यहाँ पर इसे आगे की तरफ स्लाइड करना है और आगे की तरफ आपको तीन डॉट शो होंगे। इन तीन डॉट पर टच करिए। टच करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा स्मार्ट मिररिंग का ऑप्शन। इस पर टच करके रखिए और यहाँ पर आप इसे यहाँ से ऑन कर सकते हैं। अगर आप इसे अपने रिसेंट नोटिफिकेशन बार में लाना चाहते हैं तो आप इस तरह से टच करके इसे यहाँ पर सेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक ऑप्शन हटाना होगा तभी यहाँ पर आप इसे ला सकते हैं। तो यहाँ पर उसके बाद अब आप इसे ऑन कर सकते हैं इस तरह से, इस पर टच करिए और ऑन कर दीजिए। तो यहाँ पर इसका यूज़ होता है, आप इसे स्मार्ट मिररिंग के ज़रिए अपने लैपटॉप या फिर टीवी, तो यहाँ पर आपका टीवी स्मार्ट टीवी होना चाहिए या फिर कंप्यूटर में कनेक्ट कर सकते हैं। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो भी आप अपने फ़ोन में एक्टिविटीज़ करेंगे वो आपके टीवी या फिर लैपटॉप में शो होगी, जिस भी डिवाइस से आप इसे कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप स्क्रीन मिररिंग पर टच करके यहाँ से ऑन करके अपना डिवाइस सर्च कर लीजिए और उस पर टच करके उसे सेलेक्ट करके यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।